लास्ट ओबर का रोमांच काफी ही जादा बढ़िया रहाश्ट का दो तीन ओबर इस मैच को काफी जादा इंट्रेस्टिंग बना गया था इस मैच के लास्ट मॉमेंट पे ऐसी ऐसी चीजे होती है अगर आपको वो पता चल जाएगे तो आप हैरान हो जाएंगे जो चीजे हम आपको बताने वाले हैं वो टीवी पर भी नहीं दिखाया गया था इतनी खतरनाक चीज़ अगर आप वो देख लेंगे तो आप एक वक्त के लिए भिस्वासी नहीं कर पाएंगे और बाकी जो आरसीवी और असारच के मैच का लास्ट ओबर का रोमांस था वो तो एक दम अलग था है दोस्तो अगर आखिकर आप भी देखना और जानना चाते हैं लास्ट ओबर का पूरा रोमांस तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए तो आपको आने वाले वीडियो में आपको काफी जादा फायदा मिल सके आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो भगवान आपके लिए काफी बड़ी बड़ी खुसिया दे और अब जितने भी IPL मैचेस हो रहे हैं वो करो या मरो का हो रहा है यानि कि अगर जो भी टीम जीतती है तो वो कौलिफाई के लिए बरकरार रहेगी अकर हार जाती है तो वो सीधे बाहर हो जाएगी तो आज किस मैच को आरसीबी की टीम को जीतना बेहत जरूरी था ऐसे में इन दोनों का ये मुकाबला काफी ज़्यादा रोमान चक हुआ पहले तो लग रहा था कि आरसीबी की टीम इस मैच को हार जाएगी लेकिन लास्ट में ऐसा कारनामा होता है जो लोगों को हैरान करता है लास्ट ओबर में जीतने के लिए पुरे 6 बॉलों पर 3 रंच चाहिए تھा आसे में पहली गेंद में चेल ब्रेसब्ल पीट हो गए उसके बाद फिर अगली गेंद वाइड हो गई फिर इसके बाद में चेल ब्रेसब्ल अगली टेंद पर तकड़ा साइट मारती है और वोगिन सीधे फिल्डर के पास जाती है और उससे छटक जाती है और वो सीधे बाउंडरी के ओर चली जाती है इसके बाद फिर आरसीवी की टीम इस मैच को काफी आसानी से जीत लेती है इस मैच के जीत में के बाद दोनों ही टीमों में काफी कुछ अलग देखने को मिला जो लोगों को काफी जादा हैरान भी करता है दोस्तो हमने आपको लास्ट ओबर का रोमांच तो बताया ही है साथी लास्ट के मॉमेंट पर ऐसा हुआ जो लोगों को काफी ज़्यादा आश्चर शकित करता है दोस्तों ये घटना ये है कि SRS की टीम को इस मैच को जीतना बहुत जरूरी रहा लेकिन उन्होंने इस मैच को RCB को गिफ्ट कर दिया लेकिन उन्होंने इस मैच को नहीं जीता और RCB की टीम ने सांदार पतसन किया और इस मैच को जीत लिया